फेलियर किसका रहा? क्या सतीश चंद्र मिश्रा जी का फेलियर रहा, आनंद भाई साहब का फेलियर रहा, या आकाश आनंद जी का रहा, या जितने पदाधिकारी थे उनका फेलियर रहा, या कार्यकर्ताओं का फेलियर रहा, या फिर वोटरों का फेलियर रहा, या फिर एक बहुत बड़ी बात कहें कि बहन कुमारी मायावती जी जो हैं उनका फेलियर रहा। अमित शाह जी के कहने के बाद ही बहन जी की रैलियां शुरू हुई और जितनी भी रैलियां हुई हैं, जितनी भी उन्होंने मीटिंग्स की हैं, वो सिर्फ इसीलिए की थी कि बीजेपी वाले अब ये कहने लगे हैं कि बहन जी बाहर नहीं आ रही हैं। जैसे कि आम आदमी भी यही बात कहता है कि बहन जी किसी से मिलती नहीं है, बात नहीं करती हैं। बहन जी के लिए कहा जा रहा है कि बहन जी हेलीकॉप्टर में बैठ के आई, कुछ एक पेपर लेके आई, उन्होंने वो वहाँ पर पढ़ा, आधा पौना घंटा की अपनी स्पीच दी और फिर हेलीकॉप्टर में बैठ के चली गई। और जो वहाँ जो भीड़ आई थी वो बहन जी के समर्थक नहीं थे, वोटर नहीं थे, वो ज़्यादातर वो लोग थे जो बहन जी को या हेलीकॉप्टर को देखने आए थे। अगर बहन जी नहीं आ सकती हैं, चलो हम मानते हैं कि बहन जी अपना अठारह घंटे काम करती हैं, और उनके भाई जो हैं आनंद जी, आनंद भाई साहब जो हैं, क्या वो रोड शो में नहीं आ सकते थे? क्या आकाश आनंद जी हैं वो रोड शो में नहीं आ सकते थे? जबकि अदर पार्टियों की अगर हम सबकी बात करें, जितने भी उन, उन, उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष हों, चाहे देश का गृह मंत्री भी अपने पैम्पलेट बांट रहा है, देश का प्रधानमंत्री भी अपनी खुद की कैंपेनिंग कर रहे हैं, रोडों पे चल रहे हैं, फ़ोटो खिंचवा रहे हैं लोगों के साथ और लोगों से जनसंपर्क कर रहे हैं। क्या बहन कुमारी मायावती जी और उनके जो वरिष्ठ पदाधिकारी हैं वो नहीं आ सकते थे क्या? कहा जाए तो सतीश मिश्रा जी भी ब्राह्मण वोट लाने में थोड़े से नाकामयाब रहे। दोस्तों जय भीम, नमो बुद्धाय, मिलेंद्र गौतम। आज मैं आया हूँ रजौरी गार्डन में और मेरे साथ बैठे हैं राजवीर सिंह जी। जी हाँ, आप जानते हैं राजवीर सिंह जी उत्तर पूर्वी दिल्ली के पूर्व प्रत्याशी बीएसपी के रहे थे, जिन्होंने लोकसभा का इलेक्शन भी फाइट किया था। आज हम जानने की कोशिश करते हैं कि दो तीन दिन पहले जो बीएसपी के चौंकाने वाले नतीजे आए थे उनके बारे में बात करना चाहेंगे और जानना भी चाहेंगे ये कि आखिर फेलियर जो रहा, जो एक सीट आई, 403 सीटों में से अगर एक सीट आती है तो कुछ ना कुछ फेलियर रहा है, कुछ ना कुछ नुकसान तो खैर बहुत भारी हुआ है। सर आपसे ये जानना चाहेंगे कि फेलियर किसका रहा? क्या सतीश चंद्र मिश्रा जी का फेलियर रहा, आनंद भाई साहब का फेलियर रहा, या आकाश आनंद जी का रहा, या जितने पदाधिकारी थे उनका फेलियर रहा, या कार्यकर्ताओं का फेलियर रहा, या फिर वोटरों का फेलियर रहा, या फिर एक बहुत बड़ी बात कहें कि बहन कुमारी मायावती जी जो हैं उनका फेलियर रहा? क्या कहना चाहेंगे सर इस संदर्भ में?
देखिए गौतम जी, आपके चैनल के देखने वाले सभी लोगों को मेरा जय भीम। जहाँ तक आप बात कर रहे हैं कि भाई नतीजों का तो नतीजे जो भी आए हैं, जनता ने जैसे भी नतीजे दिए हैं, उसको पार्टी स्वीकार करती है और वो बहन जी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वो उस बारे में बोल भी चुकी हैं। जहाँ तक बात है फेलियर की, कि पार्टी का कोई भी उसमें फेलियर नहीं रहा है। जो फेलियर रहा है, वो फेलियर ये देखने को लगता है कि भाई पार्टी के बारे में जो मीडिया ने शुरू से लेके आखिर तक ये चलाया कि भाई बहुजन समाज पार्टी कहीं फाइट में ही नहीं है, मायावती जो जो हैं वो कहीं चुनाव में नज़र ही नहीं आ रही हैं, वो घर से बाहर ही नहीं निकल रही हैं। और अगर आपको ध्यान होगा तो एक बार एक जगह पे अमित शाह जी ने भी कहा था भारतीय जनता पार्टी वालों ने कि भाई बहन जी बाहर निकलिए, ठीक है, घर से अभी आप घर से बाहर ही नहीं निकल रही हैं, कहीं ऐसा तो नहीं बाद में आप हम पे ब्लेम लगा देंगी। तो ऐसा नहीं है कि पार्टी बाहर नहीं थी, पार्टी सड़क पे नहीं थी, पार्टी ने पूरी मेहनत करी, पार्टी के पदाधिकारियों ने भी मेहनत करी, लेकिन जो एक नैरेटिव बनाया नेशनल मीडिया ने कि भाई पार्टी जो है वो बीजेपी की बी टीम हो गई है, बीजेपी के साथ मिलकर चुनाव लड़ रही है, पीछे से बीजेपी का सपोर्ट कर रही है और बहुजन समाज पार्टी कहीं पे भी जो है फाइट में नज़र नहीं आ रही, तो उससे हुआ ये कि जो हमारे जो बहुजन समाज पार्टी के जो फिक्स वोटर हैं कि जिनको कैडर वोटर कहते हैं, या वो किसी भी पार्टी का जो कैडर वोटर होता है, ठीक है, उस वोटर के मन में कहीं ना कहीं बीजेपी ये अंदेशा पैदा करने में कामयाब रही मीडिया के थ्रू। इसमें सबसे बड़ा रोल जो है वो नेशनल मीडिया का रहा कि नेशनल मीडिया के थ्रू वो कामयाब रही है बताने में कि भाई बहुजन समाज पार्टी फाइट में नहीं है। तो जो बहुजन समाज पार्टी का जो एक वोटर है, जो कि एक तरीके से कह सकते हैं कि हिंदू माइंडेड जो वोटर होता है, तो उसको ऐसा लगा कि भाई अगर हम सपा को साथ जाएंगे या सपा को वोट करेंगे या बीएसपी को वोट करेंगे तो हमारा वोट ख़राब हो जाएगा, तो क्यों ना कि हम ताकत के साथ जाएं। इसलिए वो ऐसा पोलराइजेशन करा गया मीडिया के माध्यम से, बीएसपी बीजेपी ने करा, ताकि बहुजन समाज पार्टी का जो सारा वोटर था वो एक बार के लिए गलतफहमी का शिकार हो गया और बहुजन बहुजन समाज पार्टी के बजाय भारतीय जनता पार्टी को वोट कर गया।
सर, मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि अगर इस तरह का प्रोपागंडा अगर गढ़ा गया और मीडिया के माध्यम से लोगों को ये बात पहुंचाई गई, तो जो बीएसपी के कार्यकर्ता थे, बीएसपी के पदाधिकारी थे, क्या वो अपनी बात को पूर्ण तरीके से कह नहीं पाए या पहुंचा नहीं पाए या पहुंचाने में सक्षम नहीं थे वो लोग?
पहुंचाने में सक्षम तो थे, लेकिन ये बात आपकी ठीक है गौतम जी कि ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं जो पदाधिकारी हैं, जो पार्टी के जिनको मेन जिम्मेदारी जिनके पास इलेक्शन की थी, वो कहीं कहीं लगता है कि कहीं ना कहीं समय पे और सही जगह अपनी बात पहुंचाने में नाकामयाब रहे। वोटर्स को भी नहीं पहुंचा पाए और जो कैडर वोट है उसको भी नहीं पहुंचा पाए और समाज तक भी वो बात नहीं पहुंचा पाए। उनका फेलियर कहीं ना कहीं ये नज़र आता है और ये फेलियर दिखता है। एक सीट अगर बहुजन समाज पार्टी की आती है और जो हमारा वोटर है वो कहीं और शिफ्ट होता है और वो भी बीजेपी को अगर शिफ्ट होता है तो कहीं ना कहीं उनका फेलियर तो नज़र आता है।
बिल्कुल सर, एक चीज़ और जानना चाहूँगा सर, अभी आपने कहा कि अमित शाह जी ने ये कहा था कि बहन जी घर से बाहर निकली है, और लोगों का ये भी मानना है कि अमित शाह जी के कहने के बाद ही बहन जी की रैलियां शुरू हुई, और जितनी भी रैलियां हुई हैं, जितनी भी उन्होंने मीटिंग्स की हैं, वो सिर्फ इसीलिए की थी कि बीजेपी वाले अब ये कहने लगे हैं कि बहन जी बाहर नहीं आ रही हैं। जैसे कि आम आदमी भी यही बात कहता है कि बहन जी किसी से मिलती नहीं है, बात नहीं करती हैं, उनके जो वरिष्ठ पदाधिकारी हैं वो लोग भी बात नहीं करते हैं और जाते हैं तो ऐसी जगह जाते हैं जहाँ उनको आ, माल मिले खाने पीने के लिए या इज्जत ज़्यादा मिले। आम आदमियों से उनका जनसंपर्क जो है वो ख़त्म हो गया था।
नहीं, उसकी तो देखिए पार्टी समीक्षा कर रही है, पार्टी की एक मीटिंग हो चुकी है, दूसरी मीटिंग चाहे पंद्रह या सोलह तारीख को होनी भी है, ठीक है, उसमें समीक्षा होगी कि भाई कौन आदमी ने कहाँ पे फेलियर करा। और जहाँ तक बात है कि भाई अमित शाह के कहने पे बहन जी बाहर निकली, ऐसा नहीं है। आपने भी देखा और हमने भी देखा कि पिछले एक साल से जो है वो वहाँ पे लखनऊ में डेरा डाल के बैठी हुई थी और उन्होंने पार्टी के एक एक पदाधिकारी से इस बार खुद मुलाकात करी है, हर पार्टी के आदमी से मिली। और जहाँ तक बात है कि बाहर निकलने की, तो जो चुनाव का एक समय होता है, राष्ट्रीय नेता हैं, ठीक है, बहुजन समाज पार्टी की और पूरे देश की और राष्ट्रीय नेता हैं, तो जिस समय पे उनको आना चाहिए बाहर उस टाइम पे आई है। और जहाँ तक बात है रैली की, कि मुझे लगता है कि बहुजन समाज पार्टी की मुखिया होने के नाते उनका जितना बनता है उससे कहीं ज़्यादा ही उन्होंने रैलियाँ करी हैं और रैलियों में प्रभाव भी था, लोगों का जमवाड़ा भी था, लोग आए भी थे, लोगों ने पसंद भी करा था, उनकी बातें भी पसंद करी, जैसे कि हमेशा से लोग करते आए हैं। लेकिन कहीं ना कहीं अगर कोई फेलियर रहा है तो मुझे लगता है कि मीडिया का जो बहुत बड़ा एक नैरेटिव था उसका बहुत ज़्यादा असर रहा उसमें।
सर, मीडिया का एक असर रहा। एक चीज़ और आ रही है कि बहन जी के लिए कहा जा रहा है कि बहन जी हेलीकॉप्टर में बैठ के आई, कुछ एक पेपर लेके आई, उन्होंने वो वहाँ पर पढ़ा, आधा पौना घंटा की अपनी स्पीच दी और फिर हेलीकॉप्टर में बैठ के चली गई। और जो वहाँ जो भीड़ आई थी वो बहन जी के समर्थक नहीं थे, वोटर नहीं थे, वो ज़्यादातर वो लोग थे जो बहन जी को या हेलीकॉप्टर को देखने आए थे। इस बारे में क्या कहेंगे?
नहीं, ऐसा नहीं है कि बहन जी को और हेलीकॉप्टर को देखने आए थे। ये बात निश्चित तौर से है कि जो भी हमारे लोग जो मीटिंग में आते हैं वो निश्चित तौर से बहन जी को देखने आते हैं, ठीक है, वो उनकी नेता हैं, ठीक है, उनके आइडल हैं, तो उनको देखने के लिए तो आते हैं। और जहाँ तक बात है हेलीकॉप्टर से, ठीक है, तो ये हर आदमी या हर पार्टी ये चाहती है, देश की जितनी भी ये पार्टियां हैं, नेशनल पार्टियां, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, चाहे कोई और पार्टी हो, वो सब ये चाहते हैं कि बहन जी जो है वो साइकिल से आएँ, ठीक है, या वो पैदल आएँ, ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता। जब तक बहुजन समाज के लोग उनके साथ हों, हमेशा हेलीकॉप्टर से ही आएंगे।
बिल्कुल सर, साइकिल से या पैदल तो हम नहीं कह रहे हैं। एक चीज़ और सुनने में आ रही है, जब हम लोगों से बातचीत करते हैं, रिपोर्टिंग करते हैं, गांव-गांव में, गलियों में जा जाते हैं, शहरों में पहुंचते हैं, तो वो लोग ये कहते हैं कि क्या अगर बहन जी नहीं आ सकती हैं, चलो हम मानते हैं कि बहन जी अपना अठारह घंटे काम करती हैं और भी बहुत सारी उनके ऊपर जिम्मेदारी हैं, तो उनके भाई जो हैं आनंद जी, आनंद भाई साहब जो हैं, क्या वो रोड शो में नहीं आ सकते थे? क्या आकाश आनंद जी हैं वो रोड शो में नहीं आ सकते थे? जबकि अदर पार्टियों की अगर हम सबकी बात करें, जितने भी उन, उन, उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष हों, चाहे विधानसभा अध्यक्ष हों या जो भी हो, वो रैलियाँ कर रहे हैं। देश का गृह मंत्री भी अपने पैम्पलेट बांट रहा है, देश का प्रधानमंत्री भी अपनी खुद की कैंपेनिंग कर रहे हैं, रोडों पे चल रहे हैं, फ़ोटो खिंचवा रहे हैं लोगों के साथ और लोगों से जनसंपर्क कर रहे हैं। क्या बहन कुमारी मायावती जी और उनके जो वरिष्ठ पदाधिकारी हैं वो नहीं आ सकते थे क्या?
देखिए, सतीश चंद्र मिश्रा जी ने बहुत सारी रैलियाँ करी हैं, ठीक है, और कुछ कुछ जगह वो गए भी हैं, पैदल भी घूमे हैं, कुछ लोग और हैं, ठीक है, वो भी गए होंगे, ठीक है। तो वो एक पार्टी का अपना एक प्रोटोकॉल होता है, उसके हिसाब से ही होता है। मुझे नहीं लगता कि रोड शो बहुजन समाज पार्टी ने पहले भी कभी करा है, पहले भी कभी नहीं करा, ठीक है, चाहे वो मान्यवर साहब के टाइम में रहा हो, चाहे बहन जी के टाइम में रहा हो, जब पार्टी सत्ता में रही तब भी, सत्ता से बाहर रही तब भी, ठीक है।
जी।
तो उसमें अगर कहीं पे पार्टी को लगता है कि किसी चीज़ में कोई अगर बदलाव करना है तो मुझे लगता है कि निश्चित तौर से इस बार करा जाएगा।
सर, समय के अनुसार क्या चेंजेस नहीं होने चाहिए?
अब वो जब भी पार्टी की समक्ष बैठक होगी तो उसमें कुछ ना कुछ मुझे लगता है कि नया तय होगा, तो जो सबके लिए ठीक होगा, जो बहुजन समाज के लिए सबसे अच्छा होगा, मुझे लगता है कि वो बसपा प्रमुख जो हैं वो ज़रूर करेंगी, जो कि पार्टी और पार्टी के कार्यकर्ताओं के लिए और जो पार्टी के शुभचिंतक हैं उनके लिए जो ज़रूरी वो ज़रूर फेरबदल होगा।
जी, अभी बहन कुमारी मायावती जी ने दो दो दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उसमें एक बयान उन्होंने ये दिया है कि मुझे मुस्लिम समाज ने वोट नहीं दिया, और वो बयान सुनकर के मुस्लिम समाज, वो मुस्लिम समाज जिसने बीएसपी के लिए तन मन धन लगा दिया और वोट दिया, अपनी गली मोहल्ले से भी दिलवाया, शहर से भी दिलवाया, वो नाराज़ हो गया। उसके लिए क्या कहेंगे आप?
नहीं, उन्होंने ऐसा कभी भी नहीं कहा। अगर आप वो प्रेस कॉन्फ्रेंस दोबारा सुनेंगे, ध्यान से सुनेंगे, तो उन्होंने ये नहीं कहा। उन्होंने ये कहा कि हमें ये उम्मीद थी कि बहुजन समाज पार्टी को इस बार जो है मुस्लिम वोट एक तादाद में मिलेगा, जिस संख्या में हमने उनको जो है भागीदारी दी है।
जी।
भागीदारी मीन्स कि कई कई जगह ऐसा था कि जहाँ वो इस्लाम के मानने वाले लोगों की संख्या तादाद ज़्यादा थी, उसमें जो समाजवादी पार्टी है उसने जो कैंडिडेट जो है वो मुस्लिम नहीं दिया और बहुजन समाज पार्टी ने वहाँ मुस्लिम कैंडिडेट दिया, तो उनको लगता था कि वहाँ पे जो मुस्लिम समाज है वो ज़रूर बहुजन समाज पार्टी के साथ आएगा, जो कि पूर्ण रूप तरीके से नहीं आ पाया। उन्होंने ये कहा है, ऐसा उन्होंने कभी नहीं कहा कि मुस्लिम समाज ने हमें वोट नहीं करा।
जी, सतीश चंद्र मिश्रा जी ने बैक टू बैक बहुत सारे प्रोग्राम्स किए, मीटिंग्स की, ब्राह्मणों की मीटिंग की, पर अगर ब्राह्मण वोट कहा जाए तो सतीश मिश्रा जी भी ब्राह्मण वोट लाने में थोड़े से नाकामयाब रहे।
हाँ, वो पूर्ण रूप से नाकामयाब रहे। ब्राह्मण वोट जो है वो बहुजन समाज पार्टी को जितनी उम्मीद थी उसके मुताबिक नहीं मिला, और जो इस्लाम को मानने वाले जितने लोग हैं, ठीक है, उनके वोट जो बहुजन समाज पार्टी को उम्मीद थे उसके अनुरूप नहीं मिले, तो उसी की एक समीक्षा बैठेगी कि इसमें आगे क्या सुधार किया जा सकता है।
जी। जी, क्या बहन जी अगर उस उन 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 मीटिंगों में अगर सतीश चंद्र मिश्रा जी के साथ पहुंचती तो क्या ब्राह्मण वोट आ, आ सकता था?
ब्राह्मण वोट पहले भी बहुजन समाज पार्टी के साथ था और मुझे लगता है कि आज भी बहुजन समाज पार्टी के साथ है, लेकिन बीजेपी ने जो एक नैरेटिव फैलाया, ठीक है, वो आपको भी मालूम है, मुझे भी मालूम है और सबको मालूम है, पूरे देश को मालूम है कि जो एक नया नैरेटिव जो बीजेपी ने फैलाया वो एट्टी ट्वेंटी का, ठीक है, कि उससे बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो मुझे लगता है कि बीजेपी उनको बदलने में कामयाब रही। बाकी बीजेपी के मुद्दे जो थे वो ऐसा कोई भी मुद्दा नहीं था जो उन्होंने महँगाई पे किया हो, ऐसा कोई भी मुद्दा नहीं था, ठीक है, जो उन्होंने शासन पे किया हो, सुशासन पे किया हो, ठीक है, उनके पास ऐसा कोई भी मुद्दा नहीं था, उनमें वो बात भी नहीं करे। लेकिन जो एक नया नैरेटिव उन्होंने एटी ट्वेंटी का जो करा, ठीक है, उसमें कहीं ना कहीं जो लोग हैं, जो वोट देने वाले लोग, वो कहीं ना कहीं भ्रमित हुए उससे।
जी तो क्या ये जो भ्रमित लोग हो रहे हैं अनभिज्ञता के कारण, क्या उनको फिर से ज्ञान दे करके या फिर से अपनी पावर दिखा करके या अपना काम दिखा करके, क्योंकि बहन जी ने 2007 से लेकर के 2012 तक वो बेहतरीन काम किए हैं जो दो सरकारों ने अभी तक नहीं किए, चाहे वो योगी सरकार ले लीजिए चाहे अखिलेश सरकार ले ले लीजिए, हर चीज़ में बहन जी का 2007 से 12 तक का ज़बरदस्त कार्य रहा, पर हम लोग वो कार्य बताने में भी असफल रहे।
नहीं, देखिए, ऐसा नहीं है कि शासन और सुशासन में फ़र्क होता है। बहन जी का शासन जो है उसको सुशासन कहा जाता है, उसको शासन नहीं कहा जाता।
जी।
वो चाहे अखिलेश जी का शासन रहा हो, चाहे मुलायम सिंह जी का शासन रहा हो, चाहे अभी योगी जी का शासन रहा हो, वो शासन है, सुशासन कभी भी नहीं रहा। सुशासन का मतलब ये है कि लोगों तक उनकी सुविधाएँ, मूलभूत सुविधाएँ जो वो पहुँचनी चाहिए। वो बहुजन समाज पार्टी के टाइम में पहुँचा और ऐसा नहीं है बार बार उन्होंने उस बात को लोगों तक पहुँचाने की कोशिश करी, लेकिन जैसे मैंने कहा कि मीडिया ने एक ऐसा प्रोपोगेंडा चलाया, ठीक है, बीजेपी के कहने से, सत्ताधारी पार्टी के कहने से एक ऐसा प्रोपोगेंडा चलाया कि हमारे लोग जो है उसमें दिग्भ्रमित हो गए। अब जहाँ तक बात है कि क्या वो लोग बहुजन समाज पार्टी की तरफ वापसी कर पाएँगे कि नहीं कर पाएँगे, आपका जो मोटा सवाल है वो यही है।
जी।
मैं वो आपको जो है पूरे विश्वास के साथ कहता हूँ कि बहुजन समाज पार्टी पूरे दमखम के साथ आपको जो 24 के चुनाव हैं उसमें भी वापसी करती हुई दिखेगी और जो उससे पहले जो राजस्थान में, मध्य प्रदेश में और छत्तीसगढ़ में जो चुनाव है उनमें भी वापसी करती नजर आएगी। आपको लगेगा कि बहुजन समाज पार्टी का वोट एक सेकंड के लिए, सिर्फ एक सेकंड के लिए जब वोटिंग हो रही थी 22 की उत्तर प्रदेश की, सिर्फ वहाँ पे वो दिग्भ्रमित हुआ, उसको भी समझ आ गया कि हमने गलती कर दी है, ठीक है, हमसे गलती हो गई है, मीडिया के बहकावे में हम आ गए। वो सारे वोट पहले भी बहुजन समाज पार्टी के थे, आज भी और आगे भी रहेंगे।
और जिन्होंने वोट दिए और जो दम भरते थे, पूरा उत्तर प्रदेश ये दम भरता था कि बीएसपी इस बार कमबैक करेगी और फुल बहुमत से आएगी। 403 सीटों में से एक सीट आ, आती है। क्या लगता है कि कुछ ना कुछ गोलमाल हुआ है इसमें, यानी बेईमानी हुई है कुछ?
आपको लगता ही और सबको ही लगता है कि गोलमाल हुआ ही है, बेईमानी कहीं ना कहीं हुई है कि जहाँ जहाँ बहुजन समाज पार्टी की सीटें आनी चाहिए थी या सपा की सीटें आनी चाहिए या किसी और की आनी चाहिए या निर्दलीय की आनी चाहिए थी, वहाँ पे उनकी ना आके और बीजेपी की सीटें आ रही हैं, जो कहीं ना कहीं ये इंडिकेशन तो करती हैं कि कहीं ना कहीं कुछ तो गलत हुआ है। अब वो एजेंडा उनका फेलियर रहा है, ठीक है, या उन लोगों ने कहीं पे कोई मशीनों में कुछ गड़बड़ करी है, या जो बैलेट पेपर से जो आते हैं, वोटिंग आती है, जो बाहर से जो सरकारी कर्मचारी होते हैं, ठीक है, उनमें कुछ छेड़छाड़ करी है कि कई कई जगह जो है पाँच पाँच सौ, छः छः सौ, बारह बारह सौ वोटों की जो है जो कॉम्बिनेशन बना है जो कि इसके पक्ष में गया है भारतीय जनता पार्टी के, लगता है कि उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो उन्होंने गड़बड़ किया है। लेकिन हमारे लोग सजग हैं, समर्थ हैं, ठीक है, सब लोग मिलकर और दोबारा कोशिश करेंगे, ठीक है। आप देखेंगे कि 24 का चुनाव और उससे पहले जो तीन प्रदेशों में जो चुनाव हो रहे हैं उनमें आप देखेंगे कि बहुजन समाज पार्टी बहुत बड़ी ताकत बन के उभरेगी।
जी, क्या ई ईवीएम को हटाना चाहिए?
ईवीएम को हटाना चाहिए, वो तो बहुत पहले से कह रहे हैं, सभी लोग कह रहे हैं, पूरा देश कह रहा है, लेकिन जो पार्टी जीत रही है वो नहीं चाह रही है। जिन कंपनियों ने बनाया था, जहाँ पे जिन देशों में बनाया था, उन देशों में भी ईवीएम बैन हो गया, लेकिन अभी तक भारत में वो ईवीएम बैन नहीं हो पाया।
क्या ये सा, सारी राजनीतिक पार्टियाँ इलेक्शन कमीशन को ये नहीं कह सकती कि ईवीएम बंद करो, यानी वरना हम इलेक्शन नहीं होने देंगे? अगर आप ऐसा अगर कुछ करते हैं तो शायद ईवीएम तो आज ही बंद हो जाएगा सर, यानी आप अपनी पावर दिखाना नहीं चाह रहे हैं, कुछ ना कुछ आप में भी बेईमानी चल रही है सभी पार्टियों में।
नहीं देखिए, ऐसा नहीं है, संविधान में एक प्रावधान है। आप और हम सब जो बहुजन समाज पार्टी के लोग जो हैं वो संवैधानिक शक्तियों का पहचान रखते हैं और समझ रखते हैं, आप भी ज़रूर रखते होंगे कि संविधान में ऐसा कोई भी कहीं पे लिखा हुआ नहीं है या संविधान में ऐसा कहीं पे भी कोई एक लूप नहीं है कि पार्टियां जो इकट्ठी होकर और जो है चुनाव का बाइकआउट कर दें या कुछ भी कर दें।
जी।
आपने देखा होगा कि कोरोना काल में भी कुछ स्टेटों में चुनाव हुए, ठीक है, वो एक संवैधानिक प्रक्रिया है, उसमें आपको गुजरना ही पड़ेगा, चुनाव तो होंगे ही।
जी।
अब वो पार्टियां जो है वो अपनी तरफ से कह रही हैं, लिख रही हैं, चुनाव आयोग को भी लिखा है, केंद्र सरकार को भी लिखा है, कुछ प्रदेश सरकारें हैं उन्होंने भी लिखा है, जो प्रदेश में सरकारें चला रहे हैं उन लोगों ने भी लिखा है कि ईवीएम जो है हटना चाहिए, लेकिन वो केंद्र सरकार के पास पावर है या राष्ट्रपति के पास पावर है, वो जब चाहेंगे वो तब भी हो पाएगा। लोग कोशिश कर रहे हैं उसमें।
तो सर इस पावर को अगर यूज़ करवाना चाहें तो आंदोलन हो सकते हैं ना सर? अगर सारी राजनीतिक पार्टियां जो है वो एक साथ आ, आ, आंदोलन कर दें, इन चीज़ों का विरोध कर दें, तो संविधान में भी ये ये प्रावधान है, अगर जो समाज हित में या देश हित में नहीं है उस चीज़ को अगर हम हटाना चाहें तो आंदोलन करके हम उसे हटा सकते हैं। राष्ट्रपति महोदय जो है उसको हटा सकते हैं इस चीज़ चीज़ को।
नहीं, उसके बारे में कई बार लिखा है, पार्टियों ने लिखा है, इंडिविजुअल भी लिखा है, कई पार्टियों ने साथ मिलकर भी लिखा है, लेकिन उस पर अभी तक कोई काम हुआ नहीं है। अब जहाँ तक आप बात कर रहे हैं कि संवैधानिक उसका मैं वो मेरे को पढ़ना पड़ेगा, मैंने अभी तक पढ़ा नहीं है, इसलिए मैं पूरी दावे से ये नहीं कह सकता हूँ कि ऐसा हो सकता है।
जी। जी, मैं लास्ट एक क्वेश्चन आपसे और पूछना चाहूँगा कि बीएसपी के जो समर्थक हैं, बहुजन समाज पार्टी का जो बहुजन समाज जो है वो आज निराश हो, हो, हो गया है, 403 में से एक ही सीट आई है, क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि उनका मनोबल जो है वो पूरा ही टूट चुका है, डाउन नहीं कहूँगा मैं, टूट चुका है, उनके लिए क्या कहना चाहेंगे आप?
और सब लोगों को मेरा यही कहना है कि मनोबल गिराने की ज़रूरत नहीं है, राजनीति है, राजनीति में कई बार कोई एक छोटी सी एक ऐसी बात होती है, ठीक है, कि वो अपने आप को पकड़ लेती है और वो पकड़ के और वो बहुत बड़ा एक इशू बन जाता है। जैसा मैंने कहा कि जो सत्ताधारी पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, उसने मीडिया के साथ मिलकर और एक ऐसा नैरेटिव सेट करा, ठीक है, कि आज हम जो है सरकार बनाने से चूकने के साथ लेके और एक सीट पे आ गए हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बहुजन समाज पार्टी में कहीं पे कोई टूट हुई है, बहुजन समाज पार्टी में कोई बिखरा हुआ है, दोनों ही चीज़ें नहीं हुई। बहुजन समाज पार्टी पूरी ताकत के साथ वापस आएगी। आप और हम सब लोग साथ हैं, हम अपनी मेहनत करेंगे, पार्टी भी मेहनत करेगी, बहुजन समाज पार्टी वापस कम बैक करेगी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे साथ थे राजवीर सिंह जी, और मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुजन समाज पार्टी हो सकता है कि कोई एक्सपेरिमेंट कुछ ऐसा किया गया हो और वो फेल हो गया हो। और बहुजन समाज पार्टी इस बहुजन समाज के हित के लिए काम करती है, पूरे देश के हित के लिए काम करती है और देश में जो लोग रहते हैं उन सभी वर्गों के लिए काम करती है। और कई राजनीतिक ने, नेताओं ने ये कहा है कि अगर भारत में कुछ अगर सांस बाकी है तो बीएसपी को लाना ज़रूरी है और बीएसपी रहनी ज़रूर चाहिए, वरना इस देश का शायद उथल पुथल हो सकता है। तो आपको भी मैं कहना चाहूँगा, अपना मनोबल तोड़े ना, हार और जीत तो चलती रहती है। ये हार सिर्फ चुनाव की है, आप खुद नहीं हारे हैं। अभी जीतना है, लड़ना है, लड़ेंगे तभी जीतेंगे और दोबारा इस मेहनत को आगे बढ़ाएंगे। जय भीम, नमो बुद्धाय। मिलेंद्र गौतम, दिल्ली से।